आज हम सीखेंगे परिमेय संख्याओं की संख्या रेखा के बिना तुलना। हम परिमेय संख्याओं की तुलना संख्या रेखा के बिना भी कर सकते हैं। तुलना करने के लिए सबसे पहले हम देखते हैं कि परिमेय संख्याओं का हर धनात्मक पूर्णांक है या नहीं। अगर किसी परिमेय संख्या का हर ऋणात्मक पूर्णांक होगा तो हम उस परिमेय संख्या के अंश और हर दोनों को ऋण एक से गुणा करते हैं और इस प्रकार हम हर को धनात्मक पूर्णांक बना लेते हैं। ऐसा करने पर हमें दोनों धनात्मक परिमेय संख्याएँ, एक धनात्मक और एक ऋणात्मक परिमेय संख्या या दोनों ऋणात्मक परिमेय संख्याएँ प्राप्त हो सकती है। तो आइए जानते हैं प्रत्येक स्थिति में इनकी तुलना कैसे की जाती है। पहले हम देखेंगे दो धनात्मक परिमेय संख्याओं की तुलना। क्या आपको याद है हम भिन्नों की तुलना कैसे करते हैं? वीडियो रोककर इस पर विचार करें। आपकी जानकारी के लिए दो धनात्मक परिमेय संख्याओं की तुलना भी भिन्नों की तुलना के जैसे ही की जा सकती है। यानी कि अगर परिमेय संख्याओं का हर समान हो तो जिस परिमेय संख्या का अंश बड़ा है वह बड़ी परिमेय संख्या होती है। जैसे पाँच बटे आठ और तीन बटे आठ में दोनों परिमेय संख्याओं का हर समान है, लेकिन पाँच बटे आठ का अंश पाँच, तीन बटे आठ के अंश तीन से बड़ा है, इसलिए पाँच बटे आठ तीन बटे आठ से बड़ी है। अगर परिमेय संख्याओं का हर बराबर न हो तो हम दोनों परिमेय संख्याओं की तुल्य परिमेय संख्याएँ यानी इक्विवेलेंट Rational numbers ज्ञात करते हैं जिनका हर बराबर हो। जैसे अगर हमें तीन बटे चार और दो बटे छह की तुलना करनी होगी तो पहले हम चार और छह का लस यानी एलसीएम प्राप्त करेंगे बारह, फिर हम तीन बटे चार के अंश और हर दोनों को तीन से गुणा कर तीन बटे चार की तुल्य परिमेय संख्या नौ बटे बारह प्राप्त करेंगे। इसी प्रकार दो बटे छह के अंश और हर दोनों को दो से गुणा कर दो बटे छह की तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त करेंगे चार बटे बारह। इसका भी हर बारह है, चूँकि अब हर बराबर है और अंश नौ अंश चार से बड़ा है, इसलिए हम कह सकते हैं कि नौ बटे बारह चार बटे बारह से बड़ी है या तीन बटे चार दो बटे छह से बड़ी है। इसी तरह अगर दो परिमेय संख्याओं का अंश बराबर हो लेकिन हर बराबर न हो तो वह परिमेय संख्या जिसका हर छोटा होता है बड़ी परिमेय संख्या होती है। जैसे पाँच बटे छह और पाँच बटे आठ में पाँच बटे छह पाँच बटे आठ से बड़ी है। चलिए इसकी पुष्टि करें। अगर हम इनका हर लसा की विधि से समान करते हैं तो हमें पाँच बटे छह की तुल्य परिमेय संख्या बीस बटे चौबीस और पाँच बटे आठ की तुल्य परिमेय संख्या पंद्रह बटे चौबीस प्राप्त होगी। अब हम कह सकते हैं कि बीस बटे चौबीस पंद्रह बटे चौबीस से बड़ी परिमेय संख्या है, यानी कि पाँच बटे छह पाँच बटे आठ से बड़ी परिमेय संख्या है।
अब चलिए एक धनात्मक और एक ऋणात्मक परिमेय संख्याओं की तुलना करें। पिछले वीडियो में हमने देखा कि धनात्मक परिमेय संख्या चार बटे पाँच ऋणात्मक परिमेय संख्या ऋण तीन बटे सात के दाईं ओर है, इसलिए चार बटे पाँच ऋण तीन बटे सात से बड़ी परिमेय संख्या है। व्यापक रूप में हम कह सकते हैं कि कोई भी धनात्मक परिमेय संख्या ऋणात्मक परिमेय संख्या से बड़ी होती है। क्या अब आप बता सकते हैं ऋणात्मक परिमेय संख्याओं की तुलना कैसे की जा सकती है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। मान लीजिए हमें ऋण सात बटे नौ और ऋण नौ बटे बारह की तुलना करनी है। अगर हम इन्हें संख्या रेखा पर व्यक्त करें तो हम देखते हैं कि ऋण सात बटे नौ ऋण नौ बटे बारह के बाईं ओर है, इसलिए ऋण सात बटे नौ ऋण नौ बटे बारह से छोटी परिमेय संख्या है। अब आइए इनका हर समान करते हैं। पहले हम देखते हैं कि दोनों परिमेय संख्याओं का हर धनात्मक पूर्णांक है। फिर हम हर नौ और हर बारह का लस छत्तीस प्राप्त करते हैं और इसके उपयोग से ऋण सात बटे नौ की तुल्य परिमेय संख्या ऋण अट्ठाईस बटे छत्तीस और ऋण नौ बटे बारह की तुल्य परिमेय संख्या ऋण सत्ताईस बटे छत्तीस लिखते हैं। हर समान करने पर हम देखते हैं कि एक अंश ऋण अट्ठाईस है तथा दूसरा अंश ऋण सत्ताईस है। ये दोनों पूर्णांक है। जब हम दो ऋणात्मक पूर्णांकों की तुलना करते हैं तो वह पूर्णांक जिसका चिन्ह के बिना मान बड़ा होता है, ऋणात्मक चिन्ह के साथ उसका मान छोटा होता है, यानी कि ऋण 28 ऋण 27 से छोटा है, इसलिए ऋण अट्ठाईस बटे छत्तीस ऋण सत्ताईस बटे छत्तीस से छोटा है या ऋण सात बटे नौ ऋण नौ बटे बारह से छोटी परिमेय संख्या है। दो ऋणात्मक परिमेय संख्याओं की तुलना करने की एक और विधि यह भी है कि पहले हम चिन्ह को नजरअंदाज कर इनकी तुलना करें। जैसे यह चिन्ह को नजरअंदाज कर हम सात बटे नौ और नौ बटे बारह की तुलना करेंगे। हर समान करने पर हम इन्हें क्रमशः अट्ठाईस बटे छत्तीस और सत्ताईस बटे छत्तीस इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि अट्ठाईस बटे छत्तीस सत्ताईस बटे छत्तीस से बड़ी है। अगर हम इन दोनों को ऋण चिन्ह लगाएंगे तो या तो हमें इनका क्रम बदलना होगा या फिर तुलना के चिन्ह के विरुद्ध चिन्ह दर्शाना होगा। क्रम बदलकर हमें प्राप्त होगा ऋण सत्ताईस बटे छत्तीस ऋण अट्ठाईस बटे छत्तीस से बड़ी परिमेय संख्या है, यानी कि ऋण नौ बटे बारह ऋण सात बटे नौ से बड़ी परिमेय संख्या है। या फिर तुलना के चिन्ह का विरुद्ध चिन्ह लेकर हम कह सकते हैं कि ऋण अट्ठाईस बटे छत्तीस ऋण सत्ताईस बटे छत्तीस से छोटी परिमेय संख्या है, यानी कि ऋण सात बटे नौ ऋण नौ बटे बारह से छोटी परिमेय संख्या है। दोनों स्थितियों से हमें पता चलता है कि ऋण नौ बटे बारह यह बड़ी परिमेय संख्या है और ऋण सात बटे नौ यह छोटी परिमेय संख्या है। आज हमने सीखी परिमेय संख्याओं की संख्या रेखा के बिना तुलना। अगले वीडियो में हम परिमेय संख्याओं की तुलना से संबंधित कुछ उदाहरणों को हल करेंगे।